Hello friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप एसबीआई का योनो एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो योनो एप्लीकेशन में इस समय लेटेस्ट अपडेट आया है। लेटेस्ट अपडेट क्या आया है कि जब आप एस बी आई के योनो एप्लीकेशन को लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर आपको दो तरीके से ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन, आप वहाँ पर अपने एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग से लॉगिन कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन, वहाँ पर आप अपने एम पिन से लॉगिन करते हैं। लेकिन जो एसबीआई का योनो लेटेस्ट अपडेट आया है उस पर आप अपने फिंगरप्रिंट से भी लॉगिन करेंगे। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने योनो एप्लीकेशन के अंदर जो फिंगरप्रिंट्स का ऑप्शन है उसको कैसे इनेबल करेंगे। इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, तभी आपके समझ में आने वाला है। तो हम आ जाते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। फिंगरप्रिंट को इनेबल करने के लिए एसबीआई योनो एप्लीकेशन के सबसे पहले आपको जाना होगा मोबाइल के प्ले स्टोर में। यहाँ पर आपको सर्च करना है एसबीआई के योनो एप्लीकेशन को। सबसे पहले आप अपने YONO एस बी एप्लीकेशन को अपडेट कर लें। अगर अपडेट नहीं है तो अपडेट करने के बाद सिंपली आपको इसको ओपन करना है। ओपन जैसे ही करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है you only need one banking, investing and shopping, और नीचे आपका YONO SBI का लोगो शो हो रहा है। आपको करना क्या है, जैसे आप अपने एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपको यहाँ पर अपने YONO SBI application को लॉगिन करना है। लॉगिन आप पहले वही तरीके से करेंगे कि अपने इंटरनेट बैंकिंग के यूजर नेम पासवर्ड से, या फिर आप अपने एम पिन को डालकर करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पर मैं लॉगिन में क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मैं अपना एम पिन को डाल देता हूँ। जैसे आप अपने एम पिन को डालेंगे तो आप अपने एसबीआई के योनो एप्लीकेशन पर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। अब आपको फिंगरप्रिंट्स को कैसे इनेबल करना है, इसके लिए आपको लेफ्ट साइड में ऊपर आपको थ्री लाइन में जाना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा जाएंगे नीचे, यहाँ पर लिखा है सर्विस रिक्वेस्ट। आप इस वीडियो को पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें तभी आपके समझ में आएगा। आप सिंपली से सर्विस रिक्वेस्ट में जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं कि सर्विस रिक्वेस्ट ओपन हो चुकी है। आपको करना क्या है, राइट साइड में लिखा है प्रोफाइल, प्रोफाइल के नीचे एक ऑप्शन है सेटिंग्स का। आपको सिंपली से सेटिंग्स में क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको करना क्या है, थोड़ा सा जाना है नीचे, यहाँ पर लिखा है enable disable biometric for YONO access. आपको सिंपली से इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर ऊपर आपको राइट साइड में एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल करने का। इनेबल करके आप यहाँ पर इसकी जो टर्म एंड कंडीशंस को आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद ओके में क्लिक करेंगे, फिर आप I agree में क्लिक करेंगे, फिर आप सिंपली से सबमिट में क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट में क्लिक करते हैं तो आपको फिंगरप्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। फिंगरप्रिंट में आप अपने फिंगर को रखकर जैसे रखे करेंगे, फिर कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को डालने के बाद आप सबमिट कर देंगे तो आपका फिंगरप्रिंट का जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा। तो आपको ऐसे ही अपने बायोमेट्रिक एप्लीकेशन को इनेबल करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटी को प्रेस कर ले, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.